University for Kashmir, जिसकी tagline Unify Kashmir का नाम आपने कही बार देखा होगा सोशल मीडिया पर बार बार जो चर्चे में रहता है आज इस initiative को स्टार्ट करने वाले जो डॉक्टर महभूब मगदूमी है वो हमारे साथ है और हम जानेंगे कि Unify Kashmir जो initiative लिया गया है तो इसकी जरूरत क्या पड़ी और ये प्रोजिक्ट जो है किस हवाले से कश्मीर में बनाया जा रहा है मगदूमी साब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि हमें टाइम देने के लिए Unify Kashmir जो है काफी बार चर्चे में रहा है कई सारे लोग जो है इस बारे में बात करते आये है तो अब हमें ये बता दीजे कि Unify Kashmir जो initiative आपने लिया है एक प्रोजिक्ट जो है युनिवर्स्टी इस्टैबिश करने का है तो क्या जुरूरत आपने समझी कि कशमीर में कही सारे उनिवर्सटी इस आलरेडी है तो आपने उनिवर्स्टी ही बनाने का जो प्लान क्यों किया देखे पहली बात है कि यहां पर सबसे कम उनिवर्सटी है कई सारी मुझे लगता है पांच शे है वो सब पब्लिक उनिवर्सटी है गवर्मेंट उनिवर्सटी है प्राइविट कोई नहीं है दूसरी चीज यह है कि अगर कोई प्राइविट इनिवर्स्टी आ जाती है और वो अपना डाइनमिजम उसमें लाती है बड़ आट ते सेम ताम गवर्मेंट की तरह वो नाट फर प्राफिट हो जाती है वो एक बहुत अच्छा मुझे लगता कि मिक्स होगा गवर्मेंट में जो पॉजिटिविटी है नौट प्राफिट होने की और प्राइविट में जो डाइनमिजम है वर्क फॉल्चर अच्छा है उसको मिक्स करते हुए ऐस इस नवियत की जो यूनिवर्सटी है यहां पर और जो दूसरी चीज जो जो जूसरी मोडिवेशन हमें लग रही है कि जो इस वक्त की जो पढ़ाई है इस इस बनावड़ाइट है तो इस नवियत की जो जो बहुत सारे लोग मना सकते हैं यहांके जो मतलब एक अनॉमिक्री वेल उफ क्लास है वो बना सकती है गर्मेंट अनको तो पैसे डूड़ने भी नहीं है वो बना सकती है लेकिन जो इसके पीछे एक एजुकेशनल फिलोसफी है वो डिफेंट है वो है कि वी आर ब्रेसिंग फॉर्थ इस्टियों डिस्रॉप्टिव टेक्नालोजी जो कि एजुकेशन की लैंड्सकेप बिलको चेंज कर र कि अकेली ही चला था मनजिल की और लोग आते गए और कारवाम बनता गया है इस इट कोई ड़ वे इस सब्सक्राइब कर सकते हैं कि अला मदद करे हमारी और जो अवाम है वो इसके साथ ऐसे जोड़ें जैसे इस वक्त जोड़ें दो साल पहले मुझे जहां तक इन्फॉर्म उसके बाद जो ऑगस्ट फाइव और फैंडमिक का मसला वा उसकी वज़े से तो तो एड़ साल ऑफिस बार दी था सिर्फ दो महिने हमने 2019 में काम किये तो और अफ मॉन्स अब पिछले दो महिने जफित से काम करें इस बैसिकली तीन साल से तो हम एक्जिस कर रहे हैं लेकर चार महिने में अलहमदला गर्मण के साथ बीमारा मॉई उसाइन हुआ उनकी जो पॉलिसी जे नाच्रल एड़ुकेशन पॉलिसी है या उनकी इंडस्ट्रियल पॉलिसी है वो बिल्कुल फेवर कर लिए एड़ुकेशन को और हेल्थ केर को भी तो उस हिसाब से अलहमदला म अभीत लोगों की साइड साभी और 30s की साइड सब्सार यह का एक बढूड़ा प्रोजेक्ट में काफु सारे पहीत पैसों की जुरूरत हージ데 क्रोट्पर्णिंग्द से क्वृइयृ इक एकसपेट करते हैं कि लोग इसमें पार्टिप्येट करेंगे जैसे इससे पच्छ्म में हमें यह देखने को मिला के बेरोक्रेटर ने पॉलिटिशन उसने फंड रेज किया फिर उसमें इशुज आ गए लोगोंने कंप्लेंट कि हमारे फंड्स को मिस्ट्यूज किया गया तो अगर अगर अब क्राउट फंडिंग से आप जाएंगे इसके लिए पैसे आप जुम कैप सिस्थम्स इंप्रेश इंप्रेस इंप्रेश इंपट है इसके लिए जो भी पैसे जा रहे है वो हर एक एंसान देख रहा है और उस पैसे से क्या हो रहा हमारा चार्टर्ड अगांट अटन है हम टैक्से फाइल करते हैं तो हमने हर हिसाब से रिख थारन्स्पेर आप की हुए है, and we're still mulling over a plan that, inshallah, our consultant is coming up with that plan, I mean, we'll come up with a monument, where the university site will be, and inshallah, wherever the donors will be a small space, like a 2x2 space in which we have 5,000 dollars donated, their name will be written there, so that it will our name, basically, transparency level is so much, that the receipts is not enough, we're keeping our accounts out of it. Do you have any sources of crowdfunding? We can finance financial companies, I think this is a very good project, 70% of the country will be financed. Is it going to be helpful anyway for the people who drown down the students? Absolutely, we would have a reservation, not for those, who are not talented, but for those who cannot afford it. But if they have talent, they don't have money, inshallah, they will have a reservation. When you talk about international standard university, so may you please elaborate on this, what kind of international standard this university will be of? I think it's a global village right now, and international standard doesn't just mean that we have international problems solved, that's one side of it. But at the same time, you have to solve regional issues, such as the research production, almost no, produced, but its quality, again, almost no. So, the industry, if you want to become an entrepreneur tomorrow, you want to invest in something, you don't have data. How do you prepare the feasibility report? How do you prepare the data? This data will give you PhDs, real-time data. So, international standards, that you have national education policy, that you have international collaborations, which will be visiting professors, who will be abroad, which will be exchange faculty from there, which will be exchange faculty from there, which will be exchange students from there, which will be exchange students from there, that you have entire community, which will become one monolith, which will be a single kid from Kashmir, which will be one district from one district, which will be one village. So, it will not even have any ideas, but they will not have any impact on faculty, so, the person i've just realized, is that i've learned 60% of what that is, I've learned from others from colleagues from fellow students, who may be from Germany, who may also find a classroom, so, that is where all the students have created. That is the case in the university. एक उनिवर्सिटी के लिए इंफ्रास्ट्रीक्टर की बड़ी जुरूरत है, अभी इस्टैबलिश हुई नहीं है, इंफ्रास्ट्रीक्टर डेवलप नहीं हुआ है, तो क्या समझते आपकी कितना टाइमिस में लगएगा कि इंफ्रास्ट्रीक्टर डेवलप हो जाए और फि क्या क्या पस्ताम है तो, ये रिलाई इस विजिए, तो ये रिलाई इस विजिए, तो ये रिलाई नहीं हुआ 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 झाल झाल